प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जन कल्यानकारी योजनाओं को लेकर प्रेसकलभ में कारिकरम आयविद की गई इस कारिकरम में जन कल्यानकारी योजना से संबंद रखने वाले कई लोग उपस्तित थे मिडिया पर होरी सबरी भी शामिल हुए परधानमंतरी नरेदर मोदी का शपना सभी परखंड में बायो गैस का प्लांट लगाया जाए जिससे गरीबों का चुला जल सके इसको लेकर परधानमंतरी जलकल्यानकारी राष्टिय उपाध्यक्ष सतजीत कुंदन ने मिडिया से बात करते हुए कहा कि हम लोग गरीबों को जोडने के लिए भी बोल रहे हैं और उन्हें रोजगार भी दिया जाएगा साथ ही परधानमंतरी का जो सपना है कि लोकल लोगों को रोजगार दिया जाए उसमें यह योजना काफी लाफदाई होगा परधानमंतरी नरेंद्र मोदी के सपनों को सकार करने के लिए ये लोग लागातार प्रयासरत करते हैं लगवर अभुम लोगों को सभी ब्लॉक सब्सक्राइब लगानी इसके ही है लोगों को जांकारी देसे तो काफिक समाज के लिए तो बहुत जादा फाया है जैसे कि शादो को कर से अधा है जान का बच्चावब अच्छा से भी बन जाता है लेकिन हमनों फोकस करें इसके लिए किसान को benefit के लिए नेकर ग्रास किशामपूर देगी नेकर ग्रास महीने में 12-17-15 फिट का साइट का हो जाता है और एक बार लगने से 10-12 दस साल तक ने 10 साल तक वो benefit देता है और करने का हमारी युजना में अपूर है और वो जो देंगे तो उन लोगों का उसमें benefit है कि मार्ट पचाव सब्सक्राइब करें और जो हमने खरिकते हैं अभी जो भी गैस यूज करें वो काफी कौश्टी पड़ता है और यह कम कौश्टे जब लोगों को मिलेगा तो लोगो जाइसी बात यह जादा से इंका में किसान दूरेंगे और किसानों को इसकी benefit दे और अच्छा benefit देगी अगर एक केकर में को इकमास लगाता है तो भी सेबाइस रहता है किसान के इसके पास कुछ नहीं है जमी परती बड़ा हुआ है तो उसके लिए काफी बैश्टी बैश् यह जीरा के अंदर जितने भी लॉप है वहाँ के लोगों से संपर तरेंगे जो जतना लोगों जादूर तरेंगे वहां के किसानों कर पहुंजेंगे और हमारा प्रोग्राम को वहां कर लेकर जाए